नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये प्रैक्टिस सेट सेकंड है, मैं फर्स्ट पहले ही डाल चुका हूं। यदि उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप वो वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों जो 30 प्रश्न है बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं, आप शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो देखिएगा और अंत में मुझे जरूर बताइएगा दोस्तों कि जो 30 प्रश्न है उसमें आपको कितने नंबर आए और आज का वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है,
सीखना से क्या तात्पर्य होता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना जो सीखना है उसका क्या तात्पर्य होता है। मनोवृत्ति में परिवर्तन से, व्यवहार में परिवर्तन से, व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन से, या फिर अनुभूति में परिवर्तन से। तो इसका सही आंसर है सीखने का तात्पर्य व्यक्ति के व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन से है। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा। अगला प्रश्न है, शिक्षार्थियों को स्कूल सिर्फ शिक्षा ही नहीं अपितु सामाजिक मूल्यों, सामाजिक संज्ञान तथा सामाजिक मानकों के विषय में जानकारी देकर उसमें किसका बीज बोता है? किसका बीज बोता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, वातावरण है, सामाजिकरण है, भौतिक संरचना है या फिर अभिप्रेरणा है। तो इसका सही आंसर होगा शिक्षार्थियों को स्कूल सिर्फ शिक्षा ही नहीं अपितु सामाजिक मूल्यों, सामाजिक संज्ञान तथा सामाजिक मानकों के विषय में जानकारी देकर उनमें सामाजिकरण का बीज बोता है। दोस्तों परिवार तथा पड़ोस के बाद स्कूल एक ऐसा स्थान होता है जहां पर बालक का सामाजिकरण होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, सीखने वाले का स्व नियमन निर्भर करता है किस पर करता है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से बताना है। मैं डायरेक्ट इसका आंसर बताऊंगा। यदि इस टाइम में आप इसका आंसर नहीं दे सकते तो वीडियो को थोड़ा सा पुश करके भी इसका आंसर आप अपनी कॉपी में या फिर मेरे comments बॉक्स में दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सीखने वाले का स्व नियमन आवश्यक होता है। यह स्वनियमन स्वयं सीखे गए ज्ञान का अनुवीक्षण करने पर निर्भर करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा चौथा होगा। अगला प्रश्न है, सीखने के अंतर्गत स्केफोल्डिंग दर्शाता है किसको दर्शाता है? दोस्तों स्केफोल्डिंग आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, चार विकल्प दिए हैं, तो इसका सही आंसर होगा शिक्षण प्रक्रिया में बालकों के सीखने में वयस्कों द्वारा किए गए अस्थायी सहयोग को स्कैफोल्डिंग नाम से जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों दूसरा होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, समावेशी शिक्षा की विशेषता नहीं है। आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शन दिए हैं, चार विकल्प दिए हैं, इसमें से एक समावेशी कक्षा की विशेषता नहीं है, उसको पहचान कर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा ज्ञान क्षमता वाले समग्र शिक्षार्थी। यह कथन समावेशी कक्षा की विशेषता नहीं है। अगला प्रश्न है, किसी परीक्षण की वह वैधता जिसके माध्यम से शिक्षार्थियों में सैद्धांतिक गुणों को मापा जाता है कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? समवर्ती वैधता, भविष्यवाची वैधता, रचनात्मक वैधता या फिर अभिसारी वैधता। तो इसका सही आंसर होगा अभिसारी वैधता के माध्यम से शिक्षार्थियों में सैद्धांतिक गुणों को मापा जाता है। अगला प्रश्न है, जिन पियाजे द्वारा प्रतिपादित संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की किस अवस्था में बालक वस्तुओं को पहचानने का प्रयास करने लगता है? किस अवस्था में बालक दोस्तों वस्तुओं को पहचानने का प्रयास करने लगता है? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से सही आंसर आपको चुनना है। तो इसका सही आंसर है प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जिन पियाजे द्वारा प्रतिपादित संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की पूर्व सक्रियात्मक अवस्था, यानी कि जो दूसरा ऑप्शन रहेगा दोस्तों वो सही रहेगा। पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में बालक अपने परिवेश की विभिन्न वस्तुओं को पहचानने और उनमें भेद करना प्रारंभ कर देते हैं और जिससे कि वे वस्तुओं को नाम से जानने लगते हैं। अगला प्रश्न है, जब जब बालक स्कूल जाने के लिए रोज की तरह स्कूल ड्रेस, जूता आदि पहनता है, किताबें लेता है, तब व्यवहारों के ये सभी संगठित क्रम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से बताना है आपको। तो इसका सही आंसर होगा स्कूल जाने के लिए व्यवहारों के संगठित क्रम, जैसे रोज की तरह स्कूल ड्रेस, जूता आदि पहनना, किताबें लेना आदि को स्कीम्स कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से वह कथन जो शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है, कौन सा कथन है? चार ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने, इसमें से बताना है वह कथन कौन सा है जो शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है। तो इसका सही आंसर होगा प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने एवं प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षार्थियों की सृजनात्मकता का पोषण करता है। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, भाषा अच्छे गुणों से संपन्न तथा सफल मानी जाती है यदि यह नए विचार और संभावनाएं उत्पन्न करने में सक्षम हो। इसका जो सही आंसर होगा वो दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, एक शिक्षार्थी वस्तुओं को या तो बिल्कुल सही या बिल्कुल गलत के रूप में वर्गीकृत करता है, आप उसके चिंतन को किस वर्ग में रखेंगे? किस वर्ग में रखेंगे दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से सही आंसर आपको चुनना है। तो इसका सही आंसर होगा नगण्य चिंतन के अंतर्गत ऐसे चिंतन को रखा जाता है जिसमें शिक्षार्थी वस्तुओं को या तो बिल्कुल सही या बिल्कुल गलत के रूप में वर्गीकृत करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा पहला होगा। अगला प्रश्न है, एक परीक्षण में बहुत सारे लोगों से केवल विषम संख्या के प्रश्नों के जवाब देने को कहा गया, बाद में उनसे केवल सम संख्या वाले प्रश्नों का जवाब देने को कहा गया। प्रत्येक व्यक्ति के दोनों अंकों की तुलना करके परीक्षणों की विश्वसनीयता का पता लगाया जा सकता है। किस प्रकार की विश्वसनीयता का पता लगाया जा सकता है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही उत्तर को चुनना है। तो इसका सही आंसर होगा प्रत्येक व्यक्ति के दोनों अंकों की तुलना करके परीक्षणों की अर्धविभाजित विश्वसनीयता का पता लगाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, जब शिक्षक शिक्षार्थी से पूछता है कि क्या वह अपने माता-पिता से झूठ बोलता है, तो शिक्षक द्वारा पूछा गया यह प्रश्न है। किस प्रकार का प्रश्न है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा, जब शिक्षक शिक्षार्थी से पूछता है कि क्या वह अपने माता-पिता से झूठ बोलता है, तो शिक्षक द्वारा पूछा गया यह प्रश्न नियंत्रित प्रकार का प्रश्न है। जो बाकी विकल्प हैं वो इससे संबंधित नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो पहला होगा। अगला प्रश्न है, पाठ्य पुस्तकों के विषय में कौन सा कथन अनुचित होगा? आपके सामने दोस्तों चार विकल्प दिए हैं, चार कथन दिए हैं, उसमें से आपको एक कथन ऐसा है जो पाठ्य पुस्तक के विषय में अनुचित है, उस कथन को आपको पहचानना है। तो इसका जो अनुचित कथन होगा दोस्तों तीसरा होगा, पाठ्य पुस्तकों से प्राप्त ज्ञान पूर्ण रूप से व्यवहारिक होता है, अतः उसकी अत्यधिक उपयोगिता है। यह कथन अनुचित है पाठ्य पुस्तक के विषय में, क्योंकि पाठ्य पुस्तकों से प्राप्त ज्ञान पूर्ण रूप से व्यवहारिक नहीं होता है। व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति व्यक्ति समाज से प्राप्त करता है। समाजीकरण की प्रक्रिया के दौरान व्यक्ति व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करता है। अतः जो विकल्प तीसरा हुआ दोस्तों वो पाठ्य पुस्तकों के विषय में अनुचित है। तो इसका जो सही आंसर है वो तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सामाजिक बुराइयों के न्यूनीकरण का सबसे प्रभावी माध्यम है? कौन सा दोस्तों सबसे प्रभावी माध्यम? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही उत्तर पहचानना है कौन सा है। तो इसका जो सही उत्तर है वो सामाजिक बुराइयों के न्यूनीकरण के लिए सार्वभौमिक शिक्षा सबसे प्रभावी माध्यम है। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, सामाजिक परिपक्वता की दृष्टि से एक उत्तम शिक्षा योजना है कि कक्षा के सभी शिक्षार्थियों को उचित सामाजिक योगदान देने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, स्वकेंद्र परीक्षा प्रणाली के विषय में आपका क्या विचार है? क्या विचार है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है कि स्वकेंद्र परीक्षा प्रणाली के विषय में आपका क्या विचार है। तो इसका सही आंसर होगा, इससे शिक्षार्थियों को नई जगह जाकर समायोजन का कष्ट नहीं झेलना पड़ता, क्योंकि प्रत्येक शिक्षार्थी की शारीरिक क्षमता एवं व्यवहार में भिन्नता पाई जाती है। अतः दूसरे केंद्रों पर परीक्षा के दौरान सभी विद्यार्थी समायोजन नहीं कर पाते, जबकि स्वकेंद्र परीक्षा प्रणाली में शिक्षार्थी को नई जगह जाकर समायोजन का कष्ट नहीं झेलना पड़ता। तो इसका जो सही आंसर होगा दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, कक्षा में प्रजातांत्रिक पर्यावरण की प्रमुख भूमिका है। दोस्तों चार विकल्प है, इसमें से आपको बताना है कि कौन कक्षा में प्रजातांत्रिक पर्यावरण की प्रमुख भूमिका है। तो इसका सही आंसर है कक्षा में प्रजातांत्रिक पर्यावरण शिक्षार्थियों के बहुमुखी व्यक्तित्व के विकास में प्रमुख भूमिका का निर्वाह करता है। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, कौन एक सार्वजनिक क्षमता है जिसके सहारे बालक उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है, विवेकशील चिंतन करता है तथा वातावरण के साथ प्रभावी ढंग से समायोजन करता है? बुद्धि है, मानसिक मंदता है, अनुशासन है या फिर निर्देशन है? तो इसका सही आंसर होगा बुद्धि एक सार्वजनिक क्षमता है जिसके सहारे बालक उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है, विवेकशील चिंतन करता है तथा वातावरण के साथ प्रभावी ढंग से समायोजन करता है। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, स्किनर के अनुसार सीखने में प्रतिवादी अनुक्रिया वह अनुक्रिया है जो आपके सामने दोस्तों चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही आंसर को चुनना है। तो इसका सही आंसर होगा स्किनर के अनुसार सीखने में प्रतिवादी अनुक्रिया वह अनुक्रिया है जो स्पष्ट उद्दीपन द्वारा उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है, शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का अध्ययन करना आवश्यक है क्योंकि, क्यों आवश्यक है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से बताना है कि शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का अध्ययन करना क्यों आवश्यक है। तो इसका सही आंसर है शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का अध्ययन करना आवश्यक है क्योंकि छात्र के शैक्षिक विकास पर शिक्षक के मानसिक स्वास्थ्य का प्रभाव पड़ता है। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा। अगला प्रश्न है, प्रतिभावान लड़की घर में बैठना कम पसंद करती है तथा अधिक क्रियाशील तथा झगड़ालू होती है, यह कथन है किसका है दोस्तों? यहाँ कथन आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर होगा प्रतिभावान लड़की घर में बैठना कम पसंद करती है तथा अधिक क्रियाशील एवं झगड़ालू होती है, यह कथन प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक ट्रो का है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि विकास परिवर्तन श्रृंखला की वह अवस्था है जिसमें बालक भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है, विकास कहलाता है? यहाँ किसने कहा दोस्तों? यहाँ कथन किसका है? तो यहाँ मुनरो ने कहा या फिर यहाँ मुनरो का कथन है। अगला प्रश्न है, समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में अनुकूलन किया जाता है। आपके सामने चार विकल्प दिए हुए हैं दोस्तों, इसमें से बताना है कि समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में अनुकूलन क्यों किया जाता है। तो इसका सही आंसर है, जो समावेशी शिक्षा प्रक्रिया में दोस्तों जो अनुकूलन होता है उसका विशेष महत्व होता है, क्योंकि कक्षा में भिन्न भिन्न क्षमता तथा योग्यता के छात्र उपस्थित होते हैं, इसलिए बाधित और अक्षम बालकों, सामान्य बुद्धि लब्धि के बालकों तथा अधिगम असमर्थ बालकों के शिक्षण हेतु अनुकूलन किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, इन सभी के शिक्षण हेतु अनुकूलन किया जाता है। अगला प्रश्न है, जब शिक्षार्थी अपने विशेष प्रशिक्षण एवं बुद्धि के फलस्वरूप किसी विशेष क्षेत्र में ज्ञान अर्जित करने का दावा करता है तब उसके इस दावे की जांच की जाती है। किसके द्वारा की जाती है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा प्रशिक्षण एवं बुद्धि के फलस्वरूप किसी विशेष क्षेत्र में ज्ञान अर्जित करने का दावा करता है, तब उसके इस दावे की जांच उपलब्धि परीक्षण द्वारा की जाती है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो पहला होगा। अगला प्रश्न है,
खेल का एक लाभ यह भी है कि वे बालकों को विद्यालय के खाली घंटे में अनुशासित रखते हैं, बालकों को घर से बाहर रखते हैं, अवकाश काल के उत्तम उपयोग को प्रोन्नत करते हैं या फिर विद्यालय का नाम रोशन करते हैं। तो इसका सही आंसर है खेल का एक लाभ यह भी है कि वे अवकाश काल के उत्तम उपयोग को प्रोन्नत करते हैं। तो इसका सही आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प बाल केंद्रित उपागम की विशेषता नहीं है? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा विकल्प बाल केंद्रित उपागम की विशेषता नहीं है। तो इसका जो सही आंसर है वो पहला ऑप्शन रहेगा, बच्चे सक्रिय भागीदार होते हैं। जो पहला ऑप्शन है वो बाल केंद्रित उपागम की विशेषता नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प जोड़ा सुमेलित नहीं है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से एक जोड़ा सुमेलित नहीं है, उसको पहचान कर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा पहला, बच्चे कुछ भाषा के साथ इस दुनिया में प्रवेश करते हैं। यह कथन चाम्स्की का है या पहला ही जोड़ा सुमेलित नहीं है क्योंकि यह कथन चाम्स्की का नहीं स्किनर का है। अगला प्रश्न है, निम्न में से अधिगम के संबंध में सही कथन चुनिए। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको अधिगम के संबंध में सही कथन को चुनना है। तो इसका सही आंसर है अधिगम सार्वभौमिक है एवं जीवन भर चलता है, अधिगम विकास एवं परिवर्तन दोनों है और अधिगम उद्देश्यपूर्ण एवं सक्रिय होता है। तीनों ही अधिगम के संबंध में सही कथन है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। अगला और लास्ट प्रश्न है, बच्चे के उचित विकास को सुनिश्चित करने के लिए उसका स्वस्थ शारीरिक विकास एक महत्वपूर्ण पूर्व आवश्यकता है। यह कथन गलत है या फिर सही है? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं दोस्तों, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है यह कथन सही है क्योंकि शारीरिक विकास विकास के अन्य पक्षों के साथ अंतः संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों चौथा होगा। तो आज तीस प्रश्न दोस्तों यहीं पर खत्म होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा और आज के तीस प्रश्न में से आपको कितने नंबर आए यह भी मेरे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और अभी तक दोस्तों मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।